हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक प्लांट के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है ALOE VERA. उसके बारे में तो आपने सुना ही होगा, लेकिन आज मैं आप आपको उसके फ्लावर्स के बातें बारे में बताने जा रहा हूँ जिसके फ्लावर्स में से सीड्स निकलते हैं। तो ये आप देख सकते हैं वीडियोस में क्लियरली। तो ये जो सीड्स होते हैं, नीचे जो चार से पाँच जो फ्लावर्स होते हैं उसी में से सीड्स निकलते हैं, ऊपर के जो फ्लावर्स होते हैं उसमें से सीड्स नहीं निकलते। तो ये कैसे ब्लूम करता है वो मैं आज आपको थोड़ी सी टिप्स दिखाऊंगा। सबसे पहले तो ये जो ALOE VERA के पत्ते होते हैं उसकी स्लाइड्स को आपको कट करना नहीं है, और शायद अगर उसके अपने आप ख़राब हो जाए तो कोई बात नहीं है, लेकिन इसमें से जेल निकाल कर उसे कट करना नहीं है। इसे प्रॉपर सनलाइट में रखना पड़ेगा, ज़्यादा ठंड में रखना नहीं चाहिए। जब भी आप ALOE VERA की गुदाई करें तो नीचे के जितने भी पप्स होते हैं ना उसे रिमूव करके, क्योंकि मदर प्लांट की जो एनर्जी होती है ना वो पास में जाएगी। सो जिससे क्या होता है, जो फ्लावर स्टिक बनने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो उसे नहीं मिलती। सो पप्स को निकाल कर उसे कहीं और लगा दीजिए। और फ्लावर्स लेने का प्लांट आप एक अलग ग्रो कर सकते हैं जिसमें से आप सिर्फ सीड्स निकालने के लिए ग्रो करें। तो ये आप देख सकते हैं, मेरे ALOE VERA ALOE VERA ये तीन साल की एज है, तो पहली बार ये ब्लूम कर रहा है। तो आप, आपको अच्छा ही लगा होगा, मुझे बहुत खुशी मिल रही है ये देख देखकर। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा कि इसमें से जेल कैसे निकालते हैं, ये आप देख सकते हैं। ALOE VERA को द्रुत कुमारी या कुंवर पाठक के नाम से भी जाना जाता है। इसे मैं कट कर रहा हूँ, तो उसमें से जेल कैसे निकालूंगा मैं आपको दिखाऊंगा। सो ALOE VERA के सेवन करने के बहुत फ़ायदे होते हैं, मैं आपको आज बताऊंगा। ALOE VERA के पत्ते में बहुत ज़्यादा मात्रा में एक तरल पदार्थ पाया जाता है जिसका सेवन करने से हम हेल्दी रह सकते हैं। ALOE VERA का सेवन जूस बनाकर भी किया जाता है। ALOE VERA का पौधा औषधीय गुणों के लिए पाया जाता है। पुरातन काल से ALOE VERA का उपयोग कई रोगों के इलाज के लिए किया जाता था, जिसका विवरण आयुर्वेद में आज भी आप देख सकते हैं। ALOE VERA में amino acids, minerals, vitamins, fatty acids और एंजाइम्स जैसे 200 से ज़्यादा तत्व पाए जाते हैं। ये देखो, मैं धीरे से छील उसके छिलके निकाल रहा हूँ जो हमें काम के नहीं है, उसमें से जेल निकलेगी। ALOE VERA के पत्ते में पाए जाने वाली जेल में पानी की मात्रा 99% होती है, जो आप देख सकते हैं एकदम पानी कलर का होता है। इससे सेवन करने का फ़ायदा मैं आज आपको बताऊंगा। रोग प्रतिकारक क्षमता बढ़ती है, लहू की मात्रा को बढ़ाता है, शरीर को रोगों से मुक्त रखता है, शुगर यानी कि मधुप्रमेह की मात्रा को संचालित करने के लिए ALOE VERA का जूस बहुत फ़ायदेमंद है। ALOE VERA में vitamin C, E, A, B one, B two, B three, B six, B twelve बहुत सारे विटामिन है, मैग्नीशियम, कैल्शियम जैसे माइक्रोन्यूट्रिशंस भी है। ALOE VERA का सेवन करने के लिए बहुत उपयोगी स्किन के स्किन को निखारता है। ALOE VERA पाचन क्रिया के लिए भी रामबाण इलाज होता है। ऑयली स्किन दूर करने के लिए पिंपल्स ठीक हो जाते हैं। अगर आपके बाल की झड़ना, बालों के झड़ने से आप जूझ रहे हो तो नहाने से पहले सुबह उठकर बालों में जेल लगा लीजिए, जिससे लगाने से थोड़े दिनों में बालों का झड़ना रुक जाएगा। तो यही जो आप देख सकते हैं ये दूसरा प्रॉब्लम। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, सो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.